नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले गए सबसे पांच यादगार मैचों के बारे में। जी, world cup 2023 का पहला सेमीफाइनल मैच भारत और न्यूजीलैंड के बीच 15 नवंबर को खेला जाएगा। रोहित शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया का प्रदर्शन टूर्नामेंट में कमाल करा है। टीम ने अभी तक में खेले सभी नौ मैचों में जीत का स्वाद चखा है। हालांकि अब बारी सेमीफाइनल मैच की है, जहां गलती करने की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं होती है। पहला मैच 2019 में टूटा चैंपियन बनने का सपना। साल 2019 में इंग्लैंड की धरती पर भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया world cup का सेमीफाइनल मुकाबला बेहद रोमांचक रहा। पहले बल्लेबाजी करते हुए न्यूजीलैंड की टीम ने स्कोरबोर्ड पे दो सौ उनतालीस रन लगाए। हालांकि इसके बाद मैच में बारिश ने खलल डाल दी और मुकाबले को रिजर्व डे में शिफ्ट करना पड़ा। भारतीय टीम लक्ष्य का पीछा करते हुए 221 रन बनाकर ऑल आउट होगी। धोनी के इस मैच में रन आउट होते ही पूरा खेल पलट गया था। माही का यह इंटरनेशनल क्रिकेट में लास्ट मैच भी था। दूसरा, world cup में चटाई कीवी टीम को धूल। साल 2003 में खेले गए विश्व कप में भारत ने न्यूजीलैंड को सात विकेट से हार का स्वाद चखाया था। इस मुकाबले में जहीर खान ने नई गेंद से जमकर कहर बरपाया था और शुरुआती तीन गेंदों पर ही न्यूजीलैंड के दो बल्लेबाजों को चलता कर दिया। पूरी कीवी टीम महज 146 रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी। हालांकि रनों का पीछा करते हुए भारत ने भी सचिन, गांगुली और सहवाग का विकेट सिर्फ 21 रन के स्कोर पे खो दिया था। लेकिन कैफ और द्रविड़ की दमदार पारियों के बूते टीम इंडिया मैदान मारने में सफल रही थी। तीसरा मैच, बुमराह का कश्माई आखिरी ओवर। कानपुर के मैदान पर भारत और न्यूजीलैंड के बीच साल 2017 में एक और रोमांचक मुकाबला खेला गया था। इस मैच में रोहित शर्मा ने बल्ले से खूब धमाल मचाया था और 138 गेंदों पर एक सौ सैंतालीस रन कूटे थे। वहीं कोहली के बल्ले से भी शतक निकला था। हालांकि 338 रन के लक्ष्य का न्यूजीलैंड ने बखूबी अंदाज में पीछा किया था। केन विलियमसन ने पैंसठ, कोलिन मुनरो ने पचहत्तर और टॉम लाथम ने पैंसठ रन की शानदार पारी खेली थी। कीवी टीम को जीत के लिए आखिरी ओवर में पंद्रह रन की दरकार थी, लेकिन बूम बूम बुमराह ने अपना कमाल दिखाते हुए ओवर में सिर्फ आठ रन देकर टीम की जीत पर मुहर लगा दी थी। चौथा, सचिन और गांगुली की मेहनत पर फिरा था पानी। साल 2000 में भारत और न्यूजीलैंड के बीच नॉकआउट ट्रॉफी का फाइनल मुकाबला खेला गया था। इस मैच में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए स्कोरबोर्ड पर दो सौ चौंसठ रन लगाए थे। सचिन तेंदुलकर और गांगुली ने पहले विकेट के लिए 141 रन की साझेदारी निभाई थी, लेकिन इन दोनों के आउट होते ही भारत की बैटिंग ऑर्डर ताश के पत्तों की तरह बिखर गया था। दो सौ पैंसठ रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए न्यूजीलैंड की टीम भी एक समय पर 132 के स्कोर पर पांच विकेट गंवाकर जूझ रही थी, लेकिन क्रिस क्रैंस की शतकीय पारी के बूते कीवी टीम दो गेंद शेष रहते हुए बाजी मारने में सफल रही थी। पांचवा मैच 2014 में टाई रहा मैच। साल 2014 में भारत और न्यूजीलैंड के बीच बेहद रोमांचक मुकाबला खेला गया।
जिसका अंत टाई पर हुआ। कीवी टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए मार्टिन गुप्टिल के शतक और कप्तान केन विलियमसन की अर्धशतकीय पारी के दम पर 314 रन स्कोरबोर्ड पर लगाए। 315 रन का लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम की शुरुआत खराब रही और टीम के चार बल्लेबाज सिर्फ उन्यासी के स्कोर पर पवेलियन लौट गए। इसके बाद धोनी ने अश्विन के साथ मिलकर पारी को संभाला। दोनों ने अर्धशतक जमाए। हालाँकि असली महफिल लूटने वाले बल्लेबाज रविंद्र जडेजा रहे, जिन्होंने आखिरी ओवर में सत्रह रन बनाते हुए मैच को टाई करा दिया। जड्डू ने इस मुकाबले में छियालीस गेंदों पर छाछठ रन की आतिशी पारी खेली थी। जी हाँ, तो ये पांच सबसे यादगार मैच थे भारत और न्यूजीलैंड के बीच।